आज की क्लास के अंदर हम देखने वाले के क्लेस्टरिंग क्या होती है खासतोर पे के मेंस क्लेस्टरिंग क्या होती है और क्लेस्टरिंग को बड़ी डिटेल में हम पहले थोरेटिकल पार्ट पढ़ेंगे फिर उसके बाद प्रेक्टिकल पार्ट पढ़ेंगे तो यह जो ले करते हैं कि क्लस्टरिंग डेटा साइंस में क्यों की जाती है इसकी रीजन क्या पड़ी तो मैं यहां पर अगर लिखूं डेटा साइंस इसका मतलब क्या है जब हमने स्टार्ट में शुरू किया था बिलकुल हमने बोला था साइंस बिहाइंड दे डेटा ऐसे हैं साइंस बिहाइंड देटा अब जो साइंस थी बिहाइंड देटा डेटा तो हमें पता है नंबर्स होगे कोई भी इंफरमेशन होगी किसी भी किसम की और इस वकर जो डेटा है काफी बायट्स ट्रिलियन बायट्स से भी उपर जा रहा है का जिलियन बायट्स अगर कि कोंतिलियन के बात करें वह भी है इस तरह कि काफी बायट की टर्म्स आदे मैं सिंपली कहूंगा बहुत ज्यादा डेटा तो साइंस में इंद डेटा क्या है कि डेटा के पीछे छुपे हुए पैटरंस देखना डेटा में क्या है कियों है कहां पर एकिस वज़ा से यानि के सारे डेटा के दूरान मैंने आपको यह चीज़ें बताई ही थी कि डेटा किस चीज से बेलॉंग करते हैं डेटा की टाइप के हैं कंपोजिशन के हैं कहां से आया, किसने बनाया डेटा सारा कुछ उसके बारे में हम देखते हैं Other than that, जब डेटा आ जाता है उसके बीच में से जब हम patterns recognition करते हैं तो ये एक बहुत बड़ी आप कहलें के term है जो हम utilize करते हैं for data understanding patterns के साथ साथ हम जब data को explore करते हैं तो एक बहुत बड़ा part जो है data को explore करने का that is held by clustering so clustering आपके patterns को बताती है आपके data को explore करके बताती है आपके data को understand करने में आपको help करती है ठीक है? और आपको data के बारे में different grouping बताती है कि कौन सा data किसके साथ belong कर रहा है यानि कि relationship of the data इसके इलावा अगर इसको मैं एक line में बनाओ तो clustering एक fundamental technique है अगर मैं clustering की बात करूँ ये बहुत ही fundamental technique है fundamental technique टैक लिखूँ हम यहाँ पर जो data science में यूज होती है और machine learning में यूज होती है ठीक है ये unsupervised machine learning है जैसा कि मैंने आपको पहले कल supervised और unsupervised का फरक बताया था unsupervised है यानि केस में हम labels नहीं देखते सिरफ और सिरफ features को देखते है unsupervised machine learning method है और इसमें हम क्या identify करते हैं और साथ में आप data के वो वले point जो similar हैं similarities या अगर आप similarities देखेंगे तो obviously आप differences भी देखते हैं clusters के intra और inter की जो कलम बात कर रहे थे तो ये सारा कुछ हमें clustering बताती है ठीक है और इसी वज़ा से clustering जो है ये हर किसी field में जब आप एक उपर वाले level पे जाके ज्यादा data को explore कर रहे होते हैं तो clustering बहुत ज़्यादा दफ़ा वहां पे use होती है most of the time people also use this technique in exploratory data analysis EDA के अंदर भी लोग use करते है reason क्या है? reason यही है कि EDA के अंदर आप clustering इस वज़ा से करते हैं कि आपको data के बारे में information मिले आपको याद होगा मैं हमेशा data के चार सिम्तैन आपको बना के बार बार बताता हूँ अगर data यहाँ पर है तो सबसे पहले हमारे पास data की composition है फिर data की distribution है फिर data का comparison है और data का relationship है तो यह सारी चीज़े यानि के connection यह चार चीज़ें important होती है और clustering आपको क्या-क्या बताती है clustering आपको composition भी बताती है कि कौन सा data कहांपे है आपको data की distribution भी बताती है based on different clustering method आपको data का comparison भी बताती है कि यह group दूसरे से different है और relationship भी बताती है कि दो group similar है आपस में six points के अंदर लिखू के clustering के कौन-कौन से फवाइद है तो ये गलत नहीं होगा कहना कि अगर हम पहला start करें benefits of clustering के clustering हमने करने क्यों है वजा क्या बन गी है अगर हम benefits देखें of clustering यहां हम इसको यह भी कह सकते हैं clustering with benefits तो पहला जो है हमारे पास data exploration and understanding सबसे पहली चीज़ डेटा exploration and मैं यहां पर better understanding लिखते तो पहला काम यह यानि कि आप data को explore करते हैं data की distribution देखते हैं data की structure देखते हैं data की natural grouping देखते हैं कि जब आपने data को लिया आया collect किया natural group कौन से बने डेटा में pattern कैसे बने data में outlier हैं के नहीं है कल हमने जो types देखी थी और यह exploratory faces of data science के लिए बहुत जरूरी हो जाता है यानि के EDA के लिए जो मैंने आपको पहले बताया है ठीक है second one is pattern detection तो जब हम pattern detect कर रहे होते हैं तो clustering क्या करती है identify patterns करने में help करती है जिससे हमें data का trend पता चलता है trend of the data ठीक है इसकी मिसाल ऐसे ही है कि जब आप एक data को draw करते हैं आपके पास एक cluster यहां पर एक cluster यहां पर एक cluster यहां पर तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हो सकता है यह high salary वाला cluster हो यह middle वाला यह low वाला सो इससे हमें pattern भी पता चल जाता है कि हमारे पास तीन किसं के salary के groups हैं जो pattern है उनका यह जा रहा है just giving you an example when you are drawing cluster inside the data तीसरी आपके पास जो कल मैंने आपको चीज़ बताई थी that was dimensionality reduction इससे आप dimensionality reduction भी कर सकते हैं for example आप इससे जो ज्यादा parameter है उनको ड्रॉ करते हैं और देख लेते हैं अच्छा ठीक है यह दो तो आपस में एक ही है तो आप उसमें important वाला चूज कर लेते हैं और गयर importance होता है वह से निकाल देते हैं ठीक है तो हम each cluster को as a point देखते हैं यहा के बिधाल दिए कि देच्टरिशन इसके अंदर आ जायता हूं पिर आपका प्री प्रॉसेसिंग आ इसके इसे से एं मशीनरिनइग से पहले आप प्री प्रॉसेसिंग करते हैं जिसमें आप डा को सकेल करते हैं और डा के आउटलैर्ट बगशेएं नेपर करते हैं ऐसे ही है यह सारा कुछ हम करते हैं आ तो आउटलैरर लिमूवल के लिए भी तो एक टाईप है कि जो पास पास हैं वो फास आज हैं डेंसिटी बेस्ट क्लस्ट इंगल होती है और धूर वाले वह हम आउट लैयर डीटेक्ट करके उनकी इंगरेंज बनाके उनको हम निकाल दें यहां हम यह करते हैं कि हम हमाएं पास missing values हैं मैं यहां पे एक एक ग्जेम्पल देता हूं यानि के cluster का में आप असल में उस cluster के centroid के साथ missing value को replace कर रहे होते हैं सही है इसका मतलब यह कि ज्यादा accuracy के लिए आप cluster के centroid से pre processing कर सकते हैं या आप क्या करते हैं data set को reduce करके आप नया cluster भी बना सकते हैं यहां cluster for example आपके पास यह बहुत बड़ा cluster है आप यहां पे centroid से इर्द गिर्द कोई फासला decide करके आप कहें के जो क्रीब क्रीब वाले ज्यादा points है वह मैं select कर रहा हूं बाकि मैं remove कर रहा हूं अपने data को clean करने के लिए यह वही term है जैसे हम outlets detect करके निकाल देते थे so missing values imputition में भी clustering help कर सकती है और outlight detection में भी तीसरी चीज़ inertia एक चीज़ होती है inertia क्या होता है आप के center के पास पास कितने points है एक point center से दूर है ना उसका inertia कम होगा जो pass वाले उनका inertia ज्यादा होगा inertia क्या होता है we will see that इंशाला और इसमें यह चीज़ भी discuss करेंगे सो प्री प्रॉसेशिंग नंबर फाइव नंबर फाइव इस रेली इंपोर्टेंट इस इस कॉल्ड इमेज सेग्मेंटेशिंग क्यूंकि हम डीप लटने की तरफ और अंसुपर्वाइज मशीन लटने की तरह आगया आगय बढ़ रहे हैं और हमने ब्लैक और वाइड यानि के बाइनरी डेटा में कन्वर्ट कर देती है मेज को एक आपके पास जीरो वाला हो जाता है खीक है तो बाइनरी कलर्स मतलब क्या होते हैं कि एक टोटली ब्लैक है एक वाइट है तो आप इन दोनों को separate कर सकते हैं इसकी एक बड़ी मिसाल आपको देते हैं तो चले किया याद रखेंगे background removal वाली apps देखी हैं आपने वो क्या हो रहा है उसमें किसी को पता है आप असल में k-means की base पे कर रहे हैं सारा काम k-means plus plus हो सकता है या image segmentation आप कर रहे हैं based on the different algorithms वो कौन से algorithm है क्यों पहले adopt के अंदर ये background removal इतना मुश्किल था और आज कल क्यों असान है क्योंकि आप एक इनसान की शकल देखते हैं और उस पे model train किया हुआ है आप उसका focus देखते हैं कि इस पे focus ज्यादा है पीछे depth field कम है तो वो automatically आप तस्वीर रखते हैं algorithm इतने speedy हो गए है उनको पता चल जाता है कि यहाँ पे इसके बालों को भी हमने clean करना है और यहाँ पे इसके बाजूं को भी clean करना है और पीछे से background हमने remove करना है अब अगर आपने background remove करना है रखना पड़ता है कि image segmentation के अंदर different algorithms काम कर रहे हैं वो कौन से algorithm है वो यही algorithm है जिन पे हम काम कर रहे हैं ठीक है इसी वज़ा से अखसर उकात लोगों को machine learning users ज्यादा हैं आज कर आज के दोर में ठीक है लेकिन knowledge बहुत कम लोगों के पास है अगर आप machine learning के उपर काम कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए इसके पीछे technique के है चलो mathematics नहीं आती दर से ना टेक्नीक का तो पता होना चाहिए ना समझाएगी इस बात की image segmentation की number six पे जलते है recommended recommendation system not recommended system recommendation system के अंदर recommendation system क्या है आप आज एक गाना सुनते हैं YouTube पर या कोई वीडियो देखते हैं उसी तरह की क्यों आने लग जाती है वजा क्या है कोई बता सकता है clustering उन्होंने हर वीडियो का cluster बनाया हुए based on the keywords जो हम उन्हें देते हैं patterns बने हैं for example अगर मैं hashtag data science use करता हूँ और मेरी वीडियो आपने play कर लिया एक दफा तो उसी वीडियो को आप कितनी देर retain कर रहे है और जितनी देर उस वीडियो पर आप retain करेंगे similar वीडियो आपको show होना start हो जाएंगी यही वज़ा है अगर आप उर्दू या हिंदी में data science सीख रहे हैं तो आपको बाकियों को भी पता होता है उर्दू हिंदी में data science कौन सिखा रहा है इंग्लीश में सीखेंगे तो इंग्लीश वालों को भी पता होगा अब मैं stat quest का एक channel है बहुत ज्यादा देखता हूँ मैं पूरी दुनिया में सबसे best channel है वो stat के लिए और machine learning के लिए क्योंके mathematics वो सिखाता है stat भी सिखाता है मैं आथ भी सारी चीज़ें और मुझे हमेशा उस तरह की वीडियोज आ रही होती है until unless में उसके news सुनने लग जाओं इसी वज़ाए से मैंने हर channel के लिए login अलएदा बनाया है जहां पर मेरा kodenics का काम है usually I prefer not to listen or watch any videos on that सिरफ मैं data science related काम करता हूँ और जैसे ही मैं विल्कुल separate हो जाता हूँ तब मैं मतलब अपने नाम से एक बनाया हुआ channel कहलें कि अपना login गूगल का तो उसके तरू फिर मैं news सुननी हो या कोई reels देखनी हो या वैसे कोई इदर उदर की बातें देखनी हो तो मैं उस पर देखता हूँ अब समझ आई है recommendation system में असल में चल क्या रहा है आप शारू खान लिखते हैं तो आपको फिल्में आएंगी ना समझ रहे हैं बात को आप पाकिसान न्यूज लिखेंगे आज कल जो पाकिसान में चल रहा है वो आएगा क्योंकि होट ट्रेंड के अंदर है आप त्रिकेट लिखेंगे तो आपको कभी ये होगा कि उसमें उटके कोई actress आजाए देखने के लिए या आप पोईटरी सुन रहे हैं यूट्यूब पर रील्स पर आप देखेंगे एक चीज़ को आप ज्यादा देर देखते हैं आपको वही चीज़ दुबारा नजर आती है नहीं आपको समझ आ रही इस बात की तो आज एक काम कीजिएगा छोटा सा यूट्यूब रील्स पर जाईएगा या फेस्बुक रील्स पर जाके जो आपको रील अच्छी लगे ना उसको कोई तीन मिनट के लिए चलने देना है आपने हर तीन रील के बाद दो रील के बाद आपको दुबारा से वहाईगी नजर उसी तीसम का म्यूजिक भी इसी वड़ा से रील्स और ये जितनी भी चीज़े चल रही है इसके उपर अलगोरिफम म्यूजिक वाला भी है क्लिस्टरिंग की बेस पर इसके उपर हैश्टैग्स वाला भी है इसके उपर लोगों के फेस आते हैं के नहीं आते ये भी है तो रेक्मेंडेशन सिस्टम में इस वकत सबसे टॉप नौज की स्किल ये ही है कि आपको SEO का अगर बता है तो वो रेक्मेंडेशन सिस्टम के बीछे आपका फुल अलगोरिफम चल रहा है तो यूजू नो कि हमने किस तरीके से इसको यूज करना है कम अज़ कम चलो बनाना तो दूर की बाद यूज करना तो आना चाहिए ना तो दिस इस सम्टिंग जो कलिस्टरिंग से रिलेटिड है और ये बहुत वर्सिटाइल चीज है कलिस्टरिंग बहुत ज़्यदा वर्सिटाइल है और बहुत ही पावरफुल टिकनीक है डेटा साइंस की अब आज का जो हमारा अलगोरिफम है वो हम देखेंगे उस अलगोरिफम में सबसे पहले हम देखने वाले है के मीन्स कलिस्टरिंग क्या होती है क्यों होती है किस बज़ा से होती है कौन कौन सी चीज़ी है क्या क्या है इसमें सेंट्रॉइट्स क्या होते है ठीक है फिर आपका एल्बो मैथट क्या है और एक और method है, silhouette method, silhouette जिसे बोलते हैं, silhouette method, वो क्या होता है, फिर इसके बाद अलग method कौन से हैं, जो आपको बताते हैं कि कितने cluster बनाने चाहिए, क्या methods हैं उसमें, सारी चीज़े हम देखने वाले हैं, and at the end आपके पास एक curiosity मैं छोड़ूँगा कि के means प्लस प्लस क्या चीज होती है, और यह इससे भी advanced algorithm है के means से, ठीक है, so we will see those things इन्शाला इस lecture में, और यहां पर मैं यह वाले lecture की recording stop करता हूँ, next lecture में अभी मिलते हैं,